प्लान तो बहुत ही अच्छा बनाया था, लेकिन ये प्लान भारी पड़ गया पाकिस्तान को। रातों रात पाकिस्तान के अंदर खेल बदल गया। बाजवा ने पूरे खेल को ही बदला। तो वहीं ब्रह्मोस को लेकर भारत का सबसे कड़ा फैसला सामने आया। जो मिसफायर हुआ था ब्रह्मोस पाकिस्तान के ऊपर, उसे लेकर भारत ने क्या फैसला लिया है और क्यों ये फैसला फिलीपींस के लिए मायने कर रहा है, जानेंगे क्या कुछ है मामला। इसके अलावे बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। तो जैसा कि भारत के पड़ोसी पाकिस्तान में हालात अब बदल चुके हैं, इमरान खान की आखिरी कोशिश भी खत्म हो गई। दरअसल कथित तौर पर इमरान खान ये कोशिश कर रहे थे कि तुरंत से सेना प्रमुख बाजवा का ही पत्ता काट दिया जाए और बाजवा का पत्ता काटने के लिए पूरी प्लानिंग भी बना ली थी, लेकिन कोई एक मंत्री था जिस मंत्री ने इमरान खान के पोल खोल दिए और इमरान खान का ये आइडिया पहुंच गया बाजवा तक। वैसे आपको बता दें, जब इमरान खान की सरकार गई तो उससे एक दिन पहले अचानक से दो तीन हेलीकॉप्टर्स उतरे इमरान खान के घर पर। इमरान खान ने ये सोचा था कि हेलीकॉप्टर्स आएंगे, लेकिन उसने कुछ और सोचा था, पर हेलीकॉप्टर से जो निकले वो चौंकाने वाले लोग थे और उन्होंने इमरान खान को इस तरीके से चौंका दिया कि अगले दिन कुर्सी ही चली गई। और बड़ी बात क्या है कि बड़ी बात ये हेलीकॉप्टर रात में इमरान खान के घर पहुंचे। अब जरा सोचिए कि कितनी बड़ी इमरजेंसी होगी। आखिरी समय तक इमरान खान अपनी कुर्सी को बचाने के लिए कोशिश करता रहा, लेकिन एक गलती उन्हें भारी पड़ गई। इमरान खान ने बातों बातों में ये बात भी कह दिया था कि अगर जरूरत से ज्यादा करोगे तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग जाएगा। हालांकि पाकिस्तानी सेना को जैसे ही उसके मंसूबे की जानकारी मिली, वैसे ही प्लान धरा का धरा रह गया। और ये सारा कुछ दावा किसने किया है तो आपको बता दें, ब्रिटिश अखबार गार्जियन ने दस्तावेजों, सुरक्षा अधिकारी और विपक्षी नेताओं के हवाले से ये खुलासा किया है कि अंतिम दिनों में इमरान खान ने हर तरह की कोशिश की, लेकिन वोट नहीं पड़े से लेकर संसद को भंग करने तक का सब कुछ किया, पर वो चाल सफल नहीं हुई। दरअसल बात यह है कि इमरान खान कथित तौर पर बाजवा को सेना प्रमुख पद से बर्खास्त करने वाले थे, लेकिन बाजवा को इसका पता चल गया और बाजवा ने पूरी योजना को विफल कर दिया। इमरान खान का फोन हो गया टैप और इसकी सूचना सेना तक पहुंच गई। वैसे तो नाम लगाया जाता है गृह मंत्री के ऊपर, लेकिन क्या सच्चाई है वो पाकिस्तान ही जाने, अगर पाकिस्तान ही जाने। लेकिन हाँ, जैसे ही भनक लगी जनरल बाजवा और आईएसआई चीफ इमरान खान के घर पहुंच गए रात में, और रात में घर पहुंचने के बाद इस मीटिंग में क्या हुआ ये तो किसी को पता नहीं चला, पर अगले दिन इमरान खान की सत्ता जरूर चली गई। खैर, अभी पाकिस्तान के अंदर हालात ऐसे हो रहे हैं कि अगले एक डेढ़ साल तक चाहे जो भी सरकार हो, न तो ये अमेरिका के तरफ जाएंगे और न ही चीन के तरफ जाएंगे, न्यूट्रल रहने की कोशिश करेंगे। हाँ, अमेरिका को थोड़ा फायदा तालिबान के लिए मिलेगा कि इन्हें बेस बनाने की अनुमति मिल सकती है या फिर जो बेस बना हुआ है उसे ऑपरेट करने की अनुमति मिल सकती है खुल्लम खुल्ला, क्योंकि छिपित तौर पर तो अभी भी अमेरिका इन एयरबेस का इस्तेमाल करता है, ऐसा कहा जाता है। और हाँ, चीन का रास्ता धीरे धीरे बंद होता हुआ जरूर दिख रहा है और चीन को भी अपनी प्रॉफिट सीपेक के जरिए जो पाकिस्तान से उम्मीद लगाकर बैठा हुआ था वो होता हुआ दिख नहीं रहा है, उल्टा मुसीबत बनता हुआ ज्यादा दिख रहा है। ऐसे में चीन यहाँ से अपने आप को पीछे खींचेगा, ये भी तय है। लेकिन इस क्षेत्र में एक बड़ी हलचल मची हुई है और ये हलचल कैसे मची हुई है तो भारत ने ब्रह्मोस बेचा है फिलीपींस को, और न सिर्फ ब्रह्मोस को बेचा है बल्कि भारतीय सेना अब पहुंच भी रही है फिलीपींस, वहां पे लोगों को ट्रेनिंग देने के लिए। फिलीपींस ने इसके लिए अपना एक अलग बटालियन भी बना लिया है। कुल मिलाकर कहें तो ब्रह्मोस की गाजे बाजे के साथ शुरुआत शुरू हो गई है चीन के दुश्मनों को बेचने का। लेकिन फिलीपींस ने सवाल भी किया, भारत से ये सवाल किया कि आपका ब्रह्मोस मिसफायर हो गया, ये मिसफायर किस वजह से हुआ, क्या ये एक टेक्निकल मैलफंक्शन था या फिर कोई टेक्निकल त्रुटि थी जिसकी वजह से ऐसा हुआ, हमें स्पष्ट कर दो क्योंकि ये बहुत बड़ी डील है और हम इसके भरोसे पे बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं। जिस पर भारत ने ये साफ किया था कि नहीं, ये एक मिसफायर है, कोई छोटी मोटी त्रुटि है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब से ये घटना हुई थी करीब एक महीने के अंदर ही अब भारत ने इस पर जांच की टीम बिठा दी थी, क्योंकि ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। अगर उसमें वॉरहेड लगा हुआ होता तो आज पाकिस्तान नक्शे में बिगड़ चुका होता। ऐसे में ये जांचना बेहद जरूरी था कि क्या कारण थे, कैसे ये मिसफायर हो गया है। इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश पाकिस्तान ने खूब की और पाकिस्तान ने अंतर्राष्ट्रीय बनाने की कोशिश भी की। यहाँ तक कि अमेरिका से लेकर यूएन तक पहुंच गया पाकिस्तान ये कहने के लिए कि भारत ने जो ये मिसफायर किया है इसका मतलब है भारत बड़े हथियारों को संभालने लायक देश नहीं है। ऐसे तो कुछ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। पर अमेरिका ने उस वक्त पाकिस्तान का साथ नहीं दिया और ये कह दिया कि नहीं, ये मिसफायर है और ऐसी घटनाएं होती है। पर अब भारत सरकार ने खुद भी फैसला लिया। 9 मार्च को हुई इस घटना का।
चीफ बने, जो जांच की टीम बनी उसकी air vice marshal R K Sinha, और उन्होंने देखा जो जांच रिपोर्ट आई उस जांच रिपोर्ट को सामने लाया गया। जो ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर हुई और एक्सीडेंटली जाकर गिरी मियां चानू इलाके में पाकिस्तान के, उसको लेकर जो जांच की रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट ने ये बता दिया है कि जो प्रोसेस होते हैं ब्रह्मोस को फायर करने का या मेंटेनेंस करने का, रख रखाव करने का, उस प्रोसेस के दौरान गड़बड़ी हुई है। और ये गड़बड़ी एक या एक से ज्यादा जो वहां उस वक्त लगे हुए थे अधिकारी, उनकी वजह से हुई है, वो इसके उत्तरदायी हैं। जो प्रोसेस है उसको सही तरीके से नहीं देखा गया, नहीं किया गया, इसलिए ये फायर हो गई और ये फायर होकर पहुंच गई पाकिस्तान। ऐसे में अब ये जो अधिकारी हैं इनके ऊपर बड़े एक्शन लिए जाएंगे, क्योंकि जो जांच रिपोर्ट कहती है वो ये कहती है कि ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। ऐसे में भारत का एक्शन लेना बेहद जरूरी होता है। अब ऐसे में हो सकता है कि इन अधिकारियों के कोर्ट मार्शल हो जाएं या फिर क्या फैसला लेती है सरकार, उसने तो अभी तक ये बात नहीं बताई है। रिपोर्ट ने ये मांग की है कि इन्हें पनिशमेंट दी जाए, इन्हें सजा दी जाए, जिसमें इस बात को लेकर काफी जिक्र चल रहा है। ब्रह्मोस जैसी मिसाइल एक खास मिसाइल है, ऐसे में इस तरह के एक्सीडेंट सचमुच महत्वपूर्ण जरूर हो जाते हैं, जांच का विषय जरूर हो जाते हैं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या इन अधिकारियों को सजा देनी चाहिए या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।